बच्चों, मैं डॉक्टर भावना शर्मा बीए फाइनल ईयर के बच्चों के साथ आज हम पढ़ेंगे प्रतीक। प्रतीक के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पूर्व में अपन ने मिथक, फैंटेसी, मानवतावाद आदि के बारे में पढ़ा था। आज प्रतीक। प्रतीक एक ऐसा शब्द चिन्ह है जो किसी वस्तु का बोध कराता है। इस शब्द से ही अपन को प्रतीत हो रहा है कि प्रतीक का अर्थ किसी ऐसे शब्द चिन्ह से है जो वस्तु का बोध कराता है। वस्तुतः प्रतीक किसी सूक्ष्म भाव, विचार या अगोचर तत्वों को साकार करने के लिए प्रयुक्त होता है। उदाहरण के लिए किसी देश का ध्वज यानी कि झंडा उस देश की राष्ट्रीय भावना का प्रतिनिधित्व करने के कारण राष्ट्र के सम्मान एवं गौरव का प्रतीक होता है। प्रतीक शब्द रूप में किसी अन्य अर्थ की व्यंजना करता है, जैसे काहे रे नलिनी तू कुम्हली कुम्हलानी। इस पंक्ति में नलिनी जीवात्मा का प्रतीक है। स्पष्ट ही नलिनी का शब्दार्थ न लेकर यहाँ प्रतीकार्थ ग्रहण किया गया है। नलिनी का शब्दार्थ न लेकर यहाँ प्रतीकार्थ ग्रहण किया गया है। प्रतीक की चार विशेषताएं बताई गई हैं। प्रतीक अप्रस्तुत का प्रतिनिधित्व करने वाला करने वाले प्रस्तुत का नाम है। प्रतीक जो नहीं दिख रहा है ना, उसका प्रतिनिधित्व करने वाला प्रस्तुत का नाम है। वह तुरंत मन के किसी भाव को जागृत कर देता है। उस पर युग, देश, संस्कृति तथा मान्यताओं की छाप रहती है। जो प्रतीक है उस पर देश, संस्कृति और मान्यता की छाप रहती है। कवियों द्वारा प्रयुक्त प्रतीक प्रारंभ में व्यक्तिगत होते हैं, पर धीरे धीरे वे रूढ़ हो जाते हैं। यदि कोई कवि प्रतीक का प्रयोग करता है तो वो प्रारंभ में व्यक्तिगत होते हैं और धीरे धीरे वह रूढ़ होते चले जाते हैं। काव्य का साहित्य में प्रतीकों का प्रयोग प्रारंभ से होता रहा है। हिंदी में सिद्ध साहित्य में कबीर आदि कवियों की रचनाओं में प्रतीक का प्रचुरता से प्रयोग हुआ है। मैलार मैलारमे के अनुसार अर्थ की स्पष्टता से काव्य का आनंद कम हो जाता है, अतः रहस्यात्मक प्रतीकों में यही बात कही जाए तो वह अधिक प्रभावशाली हो जाती है। कबीर ने बूंद को जीवात्मा का तथा सागर को परमात्मा का प्रतीक माना है। जैसे बूंद समानी समुद्र में सोकत हेरी जाए।
प्रतीकों के भेद। प्रतीकों के अनेक भेद विभिन्न आधारों पर बताए गए हैं, जिसमें प्रमुख हैं भावोत्प्रेरक प्रतीक, विचारोत्प्रेरक प्रतीक, वैयक्तिक प्रतीक, परंपरागत प्रतीक, परंपरा मुक्त प्रतीक, भावपरक प्रतीक, व्याख्यात्मक प्रतीक और प्रकृतिपरक प्रतीक। इसमें सर्वप्रथम भावोत्प्रेरक भावोत्प्रेरक प्रतीक, जैसे कमल, चंद्रमा, कुमुदिनी, जिसमें भाव या राग की प्रधानता रहती है। विचारोत्पादक प्रतीक, जिनसे वैचारिक प्रमुखता होती है, जैसे विभीषण, घर का भेदी का प्रतीक। अपन बोलते हैं, उदाहरण दिया जाता है, घर का भेदी लंका ढाए, तो इसमें अपने दिमाग में कौन आता है? विभीषण, क्योंकि उसने अपना भेद बताकर लंका को समाप्त करवा दिया। गांधी जी, सत्य और ईमानदारी का प्रतीक। फिर इसके बाद आता है वैयक्तिक प्रतीक। वैयक्तिक प्रतीक में निज कवि के निजी प्रतीक को उसकी अनुभूति पर आधारित होते हैं, जैसे कवि द्वारा प्रयुक्त नलिनी जीवात्मा का प्रतीक है तो माली काल का प्रतीक है। फिर परंपरागत प्रतीक, वे प्रतीक जो परंपरा से चले आ रहे हैं, जैसे हंसा जीवात्मा का प्रतीक है। परंपरा मुक्त प्रतीक, ये प्रतीक नवीनता लिए हुए होते हैं। नई कविता के प्रतीक इसी वर्ग के हैं, जैसे सांप, ईर्ष्यालु प्रवृत्ति का प्रतीक, जिसमें दूसरे को विषदंत चुभाने की प्रवृत्ति होती है। सांप अपन ने देखा है कि दूसरे को हमेशा डसने का काम करता है, तो अपन को अपन क्या कहते हैं, जहरीले सांप के जैसा। भावपरक प्रतीक, ये शब्दाश्रित न होकर भावाश्रित होते हैं। छायावादी प्रतीक इसी कोटि के हैं। व्याख्यात्मक प्रतीक, इनका चयन गुणों और विशेषताओं के कारण किया जाता है, जैसे सिंह वीरता का प्रतीक है और गीदड़ कायरता का। प्रकृति परक प्रतीक, प्राकृतिक उपादानों के लिए किए गए प्रतीक कमल, चांदनी आदि इसी प्रकार के प्रतीक हैं। प्रतीक काव्य भाषा का तत्व है जो भाव की अभिव्यक्ति को सबल बनाता है और भावों को मूर्त रूप प्रदान करता है। डॉक्टर नगेंद्र की मान्यता है कि उपमान जब किसी पदार्थ विशेष के लिए रूढ़ हो जाता है तब प्रतीक बन जाता है। ऐसे प्रतीक को स्थिर प्रतीक कहते हैं, जैसे मधुमय बसंत जीवन बनके। इस पंक्ति में बसंत जीवन का प्रतीक है। जीवन को यदि एक उपवन मान लिया जाए तो वसंत का अर्थ यौवन ही होगा।
वसंत ऋतु आने पर जैसे उपवन खिल उठता है, उसी प्रकार यौवन आने पर जीवन में प्रफुल्लता, सुंदरता, मधुरता का विकास अनायास ही हो उठता है। तो आज अपन ने प्रतीक के बारे में पढ़ा। प्रतीक किसे कहते हैं, प्रतीक की परिभाषा, प्रतीक की विशेषताएं, प्रतीक के भेद, प्रतीक की मैंने आपको चार विशेषताएं बताई, प्रतीक के आठ भेद बताए, प्रतीक किस तरीके से काम करता है इसके बारे में बताया। जैसे कि अपन ने अभी मैंने आपको बताया कि वसंत यौवन का प्रतीक है। जैसे कोई भी कवि कोई कविता को कहता है तो उससे वसंत शब्द से अपन समझ जाते हैं यौवन का प्रतीक है। तो आज अपन ने प्रतीक को, प्रतीक के बारे में पढ़ा और उसके बारे में जाना। बहुत बहुत धन्यवाद।